उत्तराखंड की भूमी देव भूमी के नाम से प्रसिध है यहां हजारों मंदिरों की अपनी अपनी मान्यताएं हैं ऐसे ही प्रसिध मंदिरों में से एक है कोड़द्वार का श्री सिद्धबली मंदिर श्री सिद्धबली मंदिर उत्राखंड के पौड़ी कड़भा जिले के कोड़ द्वार में खोनदी के टटपर इस्थित महाबली हनुमान जी महराज का एक प्रसिध मंदिर है जो खोनदी के किनारे पर करीब 40 मीटर उचे टीले पर इस्थित है हनुमान जी महराज के दर्शन करने के लिए मंदिर की 150 से अधिक सीडियों का सफर तै करने के बाद भक्त मंदिर में पहुंचते हैं मान्यता है कि सिद्ध बली मंदिर के द्वार से कभी कोई भक्त खाले हाथ नहीं लोटता है यदि आपकी भी कोई एक्छा अधूरी है तो एक बार सिद्ध बली मंदिर की यात्रा करने का खयाल जरूर करें श्री सिद्ध बली मंदिर कोड़द्वार बजरंग बली का एक प्राचीन सिद्ध पीठ मंदिर है सिद्ध बली मंदिर के स्थापना के बारे में माना जाता है किस स्थान पर एक सिध्ध पुरुष को तपस्या करने के बाद हनुमान जी की सिध्धी प्राप्थ हुई थी तब उस सिध्ध पुरुष ने हनुमान जी महराज की एक विशाल मूर्ति के स्थापना यहां पर की तभी से इस जगहा का नाम सिध्ध बली पड़ गया माना तो यह भी जाता है कि ब्रिटिक शाशनकाल में एक मुस्लिम आफिसर इसी जगह से घोडे पर सवार होकर गुजर रहे थे तब वहाँ अचानक वहाँ पर बेहोश हो गए तभी उन्हें इस सपने में आया कि सिध्ध बली बाबा की समाधी के पास एक मंदिर बनाया जाए जब वहाँ होश में आये तो उन्होंने आसपास के लोगों को अपने सपने के बारे में बताया जिसके बाद ये मंदिर यहां लोगों की मदद से बनाया गया आपको बता दे कि सिद्वली मंदिर में आज से श्री सिद्वाबा अनुस्ठान महोचसव समीती की और से तेन दिवसी अबार्षिक महोचसव शुरू हो गया है बात अगर मेले की दिव्यता और भव्यता की करें तो इसके प्रशन सा कोड़द्वार में ही नहीं बलकि देश विदेशों में भी होती है उत्तराखंड के लोग विशेश रोप से कोड़द्वार वासी हर साल दिसंबर महा में सिद्वली मेले को लेकर काफी उत्साहित रहते हैं